अब भाउसे बोले क्या अब वो ठकीतों है नहीं वो तो विस्मित हैं चकित हैं आनन्दे थें उनके मन की बात हो गई कमला सनाए कमल पे बैठती है कमल की गंध उन्हें प्रिय है उन्होंने का धन्य है ये अयोध्या वासी हमारे अनुकूल इत्र बिछाया आये नोंने में मिल गई है तो लक्षमी जी को अपने अन्कूल गंध अपने अन्कूल परिवेश देखकर अहलाद थेमा और कौशल आने का रहा ना मेरी बहु ठक गई गोद में उठा लिया अब तो होड लग गई केके को लगा के अब कर क्या रही है ये बढ़ापे में बहु गोद में उठा लिए नोंने ये ठक जाएंगी उतार उतार फिर केके ने गोद में ले लिए थोड़ा वो लेकर चली तो सुमित्रा ने कहा कि आपको सब नहीं आता है करना छोड़ दो हम लेंगी ने अब सीता जी सब वोच में हैं वो कहती है आप ऐसा न करें मैं आनंद में हूँ आपसे बस यही कहना था बहु आए तो पलकों पे बिच्छाओ गोद में उठा लो उसा है उसे पराया मसें जी वो कुल दीपक देने आई है वंश्विस्तार करने आई है भवतार का है वो कुल तारिका है घर का उजियार है घर का प्रकास है वो घर का भार उतार ने आ गई बहु बही आदर करने बहु नहीं आई है बहु के बहाने घर में लक्ष्मी आई है कौन क्याता है घर में बहु आ रही है बहु नहीं आई है बहु के बहाने से आपके घर में अन्नपूर्णा आई है लक्ष्मी आई है इससे कम मत समझना गाटे में रहु गए और अगर आप बुद्धी माने तो गाटे में नहीं रहेंगे मैं जानता हूं बहुको लक्ष्मी माज़, अज्मेपूना माज़, आदर करिए उस पर विस्वास कीजी, और आप निमेश करें, आप पहले करें, आप विस्वास कीजी पहले, आप उस पर विस्वास करें, पहले आप विस्वास करें, आप पहले आदर दें, आप जो करेंगे वही वो आपका अगर विस्वास पहले उसके मन तक पहुंचा है तो उसके मन में विस्वास जग जाएगा और आपके मन में अविस्वास है तो उसके भी अविस्वास पैदा होगा आपके मन में दुराव है लुकाव है छपाव है उसके मन में भी होगा आसन पर बिठा दिया गया सुन्दर से आसन पर फिर दूसरी बहु को भी मांडवी को फिर तीसरी बहु और मिला और चौथी शुरुद की थे सुन्दर से आसन शुबशकु नेगा चार होने लगे मंगला चरन होने लगा दश्रत इसे रहा नहीं गया उन्होंने का है तो रानियों का काम पर हमसे तो नहीं रहा जा रहा है हम तो बहुँआ के दर्शन करने चलेंगे अब दश्रत को लगा कि ये ऐसा उचित तो नहीं है रहनिवास में अनायास हमारा जाना तो सुमंतर को भी साथ में ले लिया फिर उन्हें ऐसा लगा कि सुमंतर से बात नहीं बनेगी एक बड़ा सा काम कर लेते हिम्मत करके गुर्देव की चरनों में शीज रुकाया और कह अले गुर्देव बहुं को आशिरवादी देव वसिस्ट भी साथ सुमंतर और जब गुर्देव वसिस्ट का अगमन हो रहा है ये सुना सबने राजा आ रहे हैं तो बहुंए विचारी खड़ी हो गए अच्छे भली संगाहसन पर बैठे थे बहुंए खड़ी हो गए प्र करने का उन्हें तो दर्शन करने थे सिता जी के अपने बहुं के दर्शन के लिए उन्हें पता ही था लक्ष्मी लक्ष्मी का दर्शन ही करने अब चार कुमार खड़े हैं और चारो कुमारिया राम भरत लखन रिपदमन चोटी मां कहा मिलेंगे चोटी मां राज सदन में मिलती थी राज सभा में मिलती थी दश्रत के पास पैठी है उनको उद्वेग नहों उन्हें कस्ट नहों पीड़ा नहों उन्हें विश्रान्ती मिलें वो सहज रहें उनके हर सुक के लिए मां समर्पित है कह कई अब किसी बड़े नियम के लिए सारोकार के लिए सववाद के लिए निरने के लिए किसी निश्चे के लिए मां से पूछना है तो कौशल्या से नहीं कह कई से तो सारे घर के निरने कौन करती है मां कह के लेकिन घर की अंतरंग सारी विवस्थाएं वो कौन सी चौक पूर्णा है आलेपन है मंगल कलश रखना है तोरण द्वार मंगल बंदनवार रोज बंदनवार कौन लगवाती है सुमित्रा मंगल कलश कौन भड़ती है सुमित्रा घर की साथ सज्जा विवस्था भोजन बनेगा क्या किस प्रकार से घर चलेगा मौन रहेकर मां सुमित्रा बड़े कारे राजकाज मां सबसे छोटी मां कह कह आध्यात्मी कनुस्थान जेस्टा कौशल्या इसलिए द्वार पर कौशल्या जी को आगे किया उनके बाएं हाथ में केके खड़ी हो गई और थोड़ी सी पीछे सदा जैसे रहती थी पीछे सुमित्रा सुमित्रा की विवस्था देकर चके थी कौशल्या एक वितस्ते इसको एक वितस्ती कहते है एक वितस्त एतना कमल पराग पूरे भवन में बिच्छाया गया था सुमित्रा के द्वारा के लली जब पालकी में से पैर धरती पे रखेंगी तो उनके पैर सुकोमल पैर है उन्हें सुखद इस पर्ष मिले कमल के पराग उनके सम्मान में बिच्छाये गये कमल नहीं नहीं पुश्प नहीं पलम नहीं पात नहीं गंध नहीं कमल पराग पतानी कितनी कमल उन्होंने महां खिलाए होंगे